ecosystem का मतलब क्या होता है बेटा? हमारे इकोलॉजी में, हमारे एनवायरनमेंट में दो प्रकार के कंपोनेंट्स हैं। एक होता है बायोटिक कंपोनेंट, एक होता है एबायोटिक। तो जो ecosystem सेल्फ सस्टेन नहीं कर पाता, जिनको हमारी जरूरत पड़ती है उनको रेगुलेट कंट्रोल करने के लिए, उसको हम एंथ्रोपोजेनिक ecosystem कहते हैं। तो बहुत सारा बदलाव आता है बेटा सक्सेशन में। ये जो बदलाव आया है ये प्रिडिक्टेबल है और ग्रेजुअली होता है, धीरे धीरे एक के बाद, इसीलिए इस बदलाव को इकोलॉजिकल सक्सेशन कहा जाता है। ये सबसे पहला स्टेप होता है डिकम्पोजिशन का, जिसको हम फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। और इसी तरीके से बहुत सारे फूड चेन कनेक्टेड हो तो जाल बन जाता है, उसको फूड वेब कहते हैं। Hello students, welcome back to the amazing platform of NCERT Wallah and this is Yashika ma'am. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं बेटा अपना नया चैप्टर इस NCERT MindMap के सीरीज में, और चैप्टर का नाम है ecosystem. हमने इकोलॉजी की यूनिट स्टार्ट कर दी है बेटा, और इकोलॉजी में हम आपको पिछला जो माइंड मैप में लेक्चर मिला होगा वो मिला होगा ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन का। आज जो लेक्चर आपको मिलने वाला है बेटा that is ecosystem का। तो ये बेटा इकोलॉजी, इन्वायरमेंटल साइंस तो आजकल बच्चे बच्चे छोटी क्लासेस से पढ़ रहे होते हैं, है ना। तो ecosystem वर्ड से I guess सारे के सारे बच्चे फेमिलियर हैं। ecosystem का मतलब क्या होता है बेटा? हमारे इकोलॉजी में, हमारे एनवायरनमेंट में दो प्रकार के कंपोनेंट्स हैं। एक होता है बायोटिक कंपोनेंट, एक होता है एबायोटिक। जैसे हम हैं, हम किसके अंदर आते हैं बेटा? बायोटिक कंपोनेंट में। सॉइल है, सॉइल किसके अंदर आता है? Abiotic component. तो बायोटिक और एबायोटिक का कैसे आपस में इंटरेक्शन होता है, उस इंटरेक्शन की स्टडी को हम ecosystem कहते हैं। अब इंटरेक्शन का मतलब क्या है बेटा? देखो ये इंटरेक्शन बेटा बायोटिक और बायोटिक के बीच में भी हो सकता है। जैसे बेटा फॉर एग्जाम्पल एक ग्रास को ग्रास हॉपर खाता है ना, it's a kind of interaction, food chain का प्रोसेस है, ठीक है। अब एक प्लांट बेटा सॉइल में रह रहा है, वो उसका हैबिटेट है, तो जरूरी नहीं है कि बायोटिक का बायोटिक से नहीं हो सकता, बायोटिक का बायोटिक से भी हो सकता है, बायोटिक का एबायोटिक से भी हो सकता है, एबायोटिक का एबायोटिक से भी हो सकता है। ओवरऑल बायोटिक और एबायोटिक के बीच के जो इंटरेक्शन है वो किस साइंस के अंदर आता है, किस <coughs> सॉरी किस चीज के अंदर आता है बेटा, that is ecosystem. इसी को हमें रिवाइज करना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले ecosystem कितने टाइप के होते हैं। एक होता है बेटा आपका एक्वेटिक ecosystem, एक होता है टेरेस्ट्रियल। मेनली ecosystem को डिवाइड किया जाता है दो टाइप्स में। जैसे बेटा रिवर, ओशन, ये सारे के सारे आपके क्या हैं, एक्वेटिक ecosystem. इवन एक्वेरियम जो घर में रखते हो ना बेटा, वो भी एक ecosystem है, ठीक है, एक्वेटिक वाला। टेरेस्ट्रियल में क्या आ जाएगा बेटा, फॉरेस्ट, डेजर्ट, ये सारे टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM है, ठीक है। लेकिन ह्यूमन का कितना इंटरफेरेंस है हमारे ECOSYSTEM में, ह्यूमन इंटरफेरेंस को अगर देखें तो दो टाइप के ECOSYSTEM और बन सकते हैं, एक है नेचुरल और एक है एंथ्रोपोजेनिक ECOSYSTEM. नेचुरल में क्या आ गया बेटा, आपका रिवर आ गया, ओशन आ गया, क्योंकि रिवर और ओशन को बेटा हम कंट्रोल नहीं कर रहे हैं, वो सेल्फ सस्टेनिंग सिस्टम है। उस सेल्फ सस्टेनिंग सिस्टम में प्रोड्यूसर, हर्बीवोर, कंज्यूमर, डिकम्पोजर सब कुछ है, ठीक है। रिवर हो गया, ओशन हो गया, फॉरेस्ट हो गया, डेजर्ट हो गया, ये सारे के सारे सेल्फ सस्टेनिंग ECOSYSTEM है। दैट इज वाई इनको नेचुरल ECOSYSTEM कहते हैं। हम जो खेती बाड़ी करते हैं बेटा, एग्रीकल्चर वाला ECOSYSTEM जिसको एग्रो ECOSYSTEM कहते हैं, उसमें हमें कंट्रोल करना पड़ता है। हम खाना डालते हैं, हम पानी देते हैं, उस उनका सेल्फ रेगुलेटरी मैकेनिज्म नहीं है, वो खुद से सस्टेन नहीं कर सकते, दे नीड अस। एक्वेरियम में भी बेटा आपको बाहर से खाना डालना पड़ता है, ठीक है। उसके अंदर पेड़ नहीं है असली वाले, सिर्फ असली वाली मछलियां हैं, तो पेड़ नहीं है तो ऑक्सीजन कहाँ से आएगा? तो आपने देखा होगा अगर आपके घर में एक्वेरियम है तो एक ऑक्सीजन पंप लगा होता है, बबल निकल रहा होता है ना, तो हमें वो सप्लाई करना पड़ता है, खाना बाहर से डालना पड़ता है। अगर मछली ओशन और रिवर वाली है तो क्या आप जाकर के वहां चारा देते हो उसको? किसने दिया आज तक? किसी ने भी नहीं दिया, क्योंकि वो अपना खाना उसमें खुद ढूंढ लेते हैं, वहां पर सेल्फ सस्टेनिंग सिस्टम है। बट हमारे घर में जो मछलियां एक्वेरियम में है उसमें नहीं है। तभी तो बेटा जब घूमने जाते हैं तो एक्वेरियम अपने पड़ोस या बेस्ट फ्रेंड को पकड़ा के जाते होगे ना कि थोड़ी देखभाल कर लेना मेरी मछलियों की, कहीं मर ना जाए, इसीलिए, क्योंकि अगर सेल्फ सस्टेन कर लेती तो जरूरत ही नहीं होती। तो जो ECOSYSTEM सेल्फ सस्टेन नहीं कर पाता, जिनको हमारी जरूरत पड़ती है उनको रेगुलेट कंट्रोल करने के लिए, उसको हम एंथ्रोपोजेनिक ECOSYSTEM कहते हैं। जहां पे भी वर्ड एंथ्रोपोजेनिक आ गया समझ जाना वहां पर इंसान का रोल है, ठीक है। ऐसे सिस्टम को मैन मेड ECOSYSTEM भी कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप एग्जाम्पल के तौर पर लिख सकते हो एक्वेरियम। इवन बेटा डैम्स, डैम्स भी मैन मेड हो सकते हैं, ठीक है। जिस जगह को मैं बिलोंग करती थी वहां पर एशिया का लार्जेस्ट मैन मेड है। जब हम बच्चे तो बेटा हमें तो यही बताया जाता था, उसके बाद कोई लार्जेस्ट मैन मेड बन गया है तो मुझे नहीं पता। रिहंद डैम अगर आप उधर के हो तो शायद आपने सुना होगा। तो even dams can also be man made, man made aquatic ecosystem हो गया वो, ठीक है। उसके बाद और हाँ एक बताया था आपको एग्रो ECOSYSTEM, एग्रीकल्चर वाला ECOSYSTEM, ठीक है। इसको लार्जेस्ट मैन मेड ECOSYSTEM कहा जाता है।
अब क्वेश्चन आपसे ये भी आ सकता है बेटा टाइप्स के अलावा कि जो एग्रो ECOSYSTEM होता है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। मान लो बेटा आप चावल की खेती कर रहे हो तो, तो सिर्फ चावल ही है ना वहां पर, और कोई पौधा है नहीं, तो डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा नहीं होगी। वहां पर जो फूड चेन चलती है वो भी बहुत सिंपल होगी क्योंकि एक ही स्पीशीज है या एक से ज्यादा होंगे। बहुत ही लिटिल साइक्लिंग ऑफ न्यूट्रिएंट होगा, वो मर जाएंगे, उनके मरने के बाद उनके अंदर का मिनरल होगा वो सॉइल में आ जाएगा। तो देखो क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। Characteristics of man made ecosystem या एंथ्रोपोजेनिक ECOSYSTEM, इनके पास कोई बेटा सेल्फ रेगुलेटरी ECOSYSTEM मैकेनिज्म नहीं है, ये खुद से नहीं चल सकते, इनको हमारी जरूरत है, ठीक है। जैसे एक्वेरियम को एग्जाम्पल दिया था, बहुत लिटिल डाइवर्सिटी। अब तुम बेटा एक्वेरियम में कितनी प्रकार की मछलियां रख लोगे, बड़ी वाली शार्क रखोगे, छोटी वाली को खा जाती है। लेकिन ओशन में, रिवर में आप देखो कितने वैरायटी ऑफ एनिमल्स हैं, प्लांट्स के भी, ठीक है, एनिमल्स के भी। तो वहां पर कितनी ज्यादा डाइवर्सिटी है नेचुरल में, बट यहाँ पर नहीं मिलती इतनी डाइवर्सिटी। फूड चेन भी बहुत सिंपल होगा क्योंकि जानवर ही इतने ज्यादा नहीं है, डाइवर्सिटी इतनी ज्यादा नहीं है, स्पीशीज इतनी ज्यादा नहीं है, ठीक है। प्रोडक्टिविटी लेकिन बहुत हाई होगी। वाई बेटा, तुम खेती बाड़ी कर रहे हो, तुम अपनी पूरी जोरों, मतलब पूरा अपना जोर लगा दोगे, पूरी जान लगा दोगे कि तुम्हारी जो खेती तुमने इतने मेहनत के लिए की है उसकी यील्ड अच्छी आए, उसकी प्रोडक्टिविटी अच्छी आए, है ना। तो productivity that will be high because हम मेंटेन कर रहे हैं, बट क्योंकि स्पीशीज कम है तो न्यूट्रिएंट की साइकिलिंग भी बहुत लिमिटेड होगी। अब हम बात करते हैं कंपोनेंट की। ECOSYSTEM के बेटा दो कंपोनेंट्स होते हैं, टू कंपोनेंट्स ऑफ ECOSYSTEM जिनके बीच में इंटरैक्शन होती है बेटा। एक होता है एबायोटिक कंपोनेंट। एबायोटिक कंपोनेंट, अच्छा वैसे यहां लिखा हुआ था एबायोटिक कंपोनेंट, बेटा आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में। चार एबायोटिक कंपोनेंट पढ़ाया था आपको, light, temperature, water and soil, है ना। वो अब आपको इस चैप्टर में नहीं पढ़ना है। जो अगला कंपोनेंट है बायोटिक, ठीक है, वो आपको इस चैप्टर में पढ़ना है, रिवाइज करना है मतलब। तो बायोटिक कंपोनेंट में क्या क्या था? बायोटिक कंपोनेंट में आप पढ़ोगे प्रोड्यूसर्स, जिसमें पेड़ पौधे आते हैं, ऑटोट्रॉफ्स जिनको कहते हैं। ऑटोट्रॉफ्स को कौन खा जाता है बेटा? बकरी, है ना, घास खा जाती, घास मतलब जो ग्रासेस होते हैं they are consumed by गाय कह लो, बफेलो कह लो, बकरी कह लो। जो पेड़ को खाए वो क्या है बेटा? हेटेरोट्रॉफ्स, या आप कह सकते हो कंज्यूमर, या आप इनको क्या कह सकते हो हर्बीवोर्स। जो हर्बीवोर्स को खा जाते हैं बेटा, ठीक है। देखो जैसे अगर मैं आपको बोलूं ग्रास, ग्रास को कौन खा जाता है बेटा? ग्रास हॉपर्स। ग्रास हॉपर्स को कौन खा जाता है? फ्रॉग। और फ्रॉग को कौन खा जाता है बेटा? स्नेक। ऐसा ही होता है, है ना। तो जो ग्रास है बेटा उसको आप क्या कहते हो? प्रोड्यूसर, क्योंकि ये खाना बना सकता है, इसको और क्या कह सकते हो? ऑटोट्रॉफ्स। ग्रास हॉपर ने इसको खाया तो ये क्या बन गया बेटा? Primary consumer.
प्राइमरी कंज्यूमर को कौन खा जाता है? फ्रॉग। तो ये भी कंज्यूमर है, बट इसको बोलोगे क्या? Secondary consumer. फ्रॉग को किसने खा लिया? स्नेक ने। तो स्नेक भी कंज्यूमर है, बट इसको क्या बोलोगे? Tertiary consumer. जो भी कंज्यूमर है बेटा, एक दूसरे को क्यों खा रहे हैं? क्योंकि वो खाना नहीं बना सकते, खाना नहीं बना सकते तभी तो खा रहे हैं। That means ये सारे के सारे कंज्यूमर्स क्या होते हैं? हेटेरोट्रॉफ्स। ठीक है, अब क्योंकि ये वाला जो कंज्यूमर है सीधा पेड़ को खा रहा है, पेड़ के खाने वाले जानवरों को क्या बोलते हैं बेटा? हर्बीवोर्स। और जो हर्बीवोर को खाए वो कार्निवोर है, कार्निवोर फ्लेश। अब मान लो फ्रॉग ने ग्रास हॉपर को खाया, ये भी कीड़ा है, फ्लेश खाया उसका, तो ये क्या बन गया तुम्हारा? Primary carnivore. फ्रॉग क्या बन गया? Primary carnivore. और स्नेक ने फ्रॉग को खाया तो ये क्या बन गया बेटा? Secondary carnivore. यही सारी बात लिखी हुई है बेटा कि प्रोड्यूसर्स होते हैं, प्रोड्यूसर्स को कौन खा जाते हैं? कंज्यूमर्स, जिनको हेटेरोट्रॉफ्स कहते हैं। प्राइमरी कंज्यूमर होता है, सेकेंडरी होता है, टर्शरी होता है और एक टॉप कार्निवोर, जैसे शेर वगैरह टॉप कार्निवोर में आते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद डीकम्पोज, हम सब मर जाते हैं बेटा, एक दिन मिट्टी में मिल जाना है, तो हमारे अंदर का जो न्यूट्रिएंट होता है बेटा, चाहे ये जितना भी नाम बताया, snake, frog, grasshopper, grass, सबको मरना है बेटा। ठीक है, डेथ इज सर्टेन। तो इतना अंदर जो हमारे अंदर मिनरल्स है इसको हम वेस्ट जाने देंगे क्या? भगवान ने इतना अच्छा तरीका बनाया है बेटा कि हम वेस्ट से भी कुछ निकालेंगे और हमारे अंदर का जो मिनरल है वो वापस से घूम फिर करके हमारे सॉइल में आता है, जिसको न्यूट्रिएंट साइक्लिंग कहते हैं। तो ये सब कौन करता है? ये सब करता है, जैसे पेड़ पौधे बेटा, प-, पेड़ों की पत्तियां गिर जाती हैं तो वह गिरे रहती हैं हमेशा ऐसी परमानेंटली नहीं, वो डिकम्पोज हो जाती हैं। कौन करता है? डीकम्पोजर्स करते हैं। तो एक बायोटिक कंपोनेंट होता है डीकम्पोजर्स, जिनको हम सेप्टोट्रॉफ्स कहते हैं, because they feed on dead and decaying organic matter. ठीक है, और यहाँ सारा एबायोटिक लिखा हुआ है जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट रिवाइज करेंगे बेटा। इसके बाद और क्या आता है? फिर आता है बेटा ecosystem स्ट्रक्चर। ecosystem स्ट्रक्चर में एनसीईआरटी कहती है बेटा, सब कुछ एनसीईआरटी की बातें लिखी हुई हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो रिवाइज करनी है। फटाफट अपना एनसीईआरटी खोल करके बैठिए और साथ ही साथ पढ़ते चलिए। तो ecosystem स्ट्रक्चर में सबसे पहले हम बात करेंगे स्पीशीज कॉम्पोजिशन। स्पीशीज कॉम्पोजिशन का मतलब क्या होता है बेटा? आप जाओ एक जंगल में, उस जंगल में जाकर के देखो, स्पीशीज को आइडेंटिफाई करो और आइडेंटिफाई करने के बाद काउंट करो 1 2 3 4। तो ये बनाता है ecosystem का स्पीशीज कॉम्पोजिशन। ये स्पीशीज कॉम्पोजिशन बता रहे हो, that means तुम ecosystem के स्ट्रक्चर को डिफाइन कर रहे हो। ठीक है, तो देखो लिखा भी क्या हुआ है बेटा कि स्पीशीज कॉम्पोजिशन में आता है स्पीशीज को आइडेंटिफाई करना और एन्यूमरेट करना, मतलब काउंटिंग करना कोई भी प्लांट एंड एनिमल जो कि एक ECOSYSTEM एक एरिया में मिलते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल बेटा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में वेजिटेशन ज़्यादा होते हैं, तो काउंट किया होगा, पताया होगा, तभी तो पता चले होंगे। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट डेंस होता है, जिसकी वजह से वहां पर amazing number of biological species हैं। That means ये आपको क्या बता रहे हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का ECOSYSTEM स्ट्रक्चर बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में नंबर बता रहे हैं। That means tropical rain forest में ये स्पीशीज कॉम्पोजिशन बता रहे हैं। स्पीशीज कॉम्पोजिशन किसके अंदर आता है बेटा? ECOSYSTEM स्ट्रक्चर के अंदर आता है। उसके बाद इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है डेजर्ट ECOSYSTEM का। अब डेजर्ट में जाते हो, रेगिस्तान में आपको जानवर दिखते हैं ज़्यादा, पेड़ पौधे दिखते हैं ज़्यादा? नहीं, क्योंकि कम है। तो तुमने ये क्या बताया? तुमने डेजर्ट ECOSYSTEM में स्पीशीज कॉम्पोजिशन बताया है। That means तुमने डेजर्ट ECOSYSTEM का स्ट्रक्चर बताया है। तो स्ट्रक्चर में जनरली क्या आता है? स्पीशीज कौन सा है, आइडेंटिफिकेशन, और स्पीशीज कितने नंबर में है, एन्यूमरेशन। इसके अलावा अगर तुम्हें ECOSYSTEM के स्ट्रक्चर को डिफाइन करना है तो एक चीज और आती है जिसका मतलब होता है स्ट्रैटिफिकेशन। स्ट्रैटिफिकेशन में एक वर्ड आ रहा है स्ट्रैटा। स्ट्रैटा का मतलब होता है लेवल्स। जैसे बेटा जंगलों में जाते हो तो आप देखते होगे जितने बड़े-बड़े पेड़ हैं उनका अपना एक लेवल होता है इसी हाइट के, फिर छोटे-छोटे लेवल मतलब हाइट वाले पेड़ आते हैं, श्रब्स जिनको कहते हैं, और एकदम पिद्दू वाले आते हैं जिनको हम घास फूस हर्ब्स कहते हैं। तो फॉरेस्ट में भी ये तीन प्रकार के जो मैंने प्लांट्स बोले, हर्ब, श्रब्स, ट्रीज, इनका भी अपना लेवल है, ठीक है, उनको स्ट्रैटा बोलते हैं और उसी के डिस्ट्रीब्यूशन को स्ट्रैटिफिकेशन कहते हैं। तो स्ट्रैटिफिकेशन क्या होता है बेटा? वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है डिफरेंट स्पीशीज का ऑक्यूपाइंग डिफरेंट लेवल्स, ठीक है। जैसे पेड़ देखोगे जंगलों में तो इनकी अपनी एक हाइट होती है, सबसे टॉप मोस्ट लेयर पर यही होते हैं। फिर हर्ब्स होती है बेटा, हर्ब्स वालों की अपनी एक लेवल होती है, फिर घास फूस वालों की अपनी एक लेवल होती है। तो टॉप लेयर में हमेशा कौन होता है? बड़े बड़े ट्रीज, ठीक है। मिडिल वाली लेयर में कौन होता है बेटा? श्रब्स, और बॉटम लेयर पे कौन मिलता है बेटा? हर्ब्स। तो ये जो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है स्पीशीज का, इसी को स्ट्रैटिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। For example in a forest vertical sub divisions present होती हैं, टॉप लेयर पर ट्रीज होते हैं, सेकेंड लेयर पर श्रब्स होते हैं और बॉटम लेयर पर बेटा ग्रासेस एंड हर्ब्स होते हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीज आती है ECOSYSTEM स्ट्रक्चर में कि ECOSYSTEM बना किन चीजों का है। अब ECOSYSTEM में ये जो स्पीशीज है ये रह करके काम क्या करते हैं, वो सारी चीजें आती हैं बेटा ECOSYSTEM फंक्शन में। तो ECOSYSTEM का फंक्शन क्या है? तीन चार फंक्शन है बेटा।
आप देखो, एक है प्रोडक्टिविटी, दूसरा है डिकम्पोजिशन, तीसरा है एनर्जी फ्लो और फोर्थ है न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, जिसमें हम सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं बेटा प्रोडक्टिविटी के बारे में। तो प्रोडक्टिविटी को डिफाइन कैसे करते हो बेटा? प्रोडक्टिविटी को हम डिफाइन करते हैं बायोमास का प्रोडक्शन, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए आप कितने प्रोडक्टिव हो, आपका एग्जाम आने वाला है, तो क्या बोलोगे? हाँ महीने भर से पढ़ रहा हूँ, एक चैप्टर भी नहीं पढ़ पाया। तो ये आपकी अच्छी प्रोडक्टिविटी या बुरी प्रोडक्टिविटी है? मेरे ख्याल से तो बहुत ही बुरी प्रोडक्टिविटी कि महीना भर लगा लिया आपने और एक चैप्टर भी नहीं पढ़ पाए। तो जब भी हम प्रोडक्टिविटी बताते हैं तो हम हमेशा बताते हैं रेट ऑफ बायोमास फॉर्मेशन, ठीक है, जिसमें समय भी होना चाहिए। अगर आप बोलोगे अपने घर में बताओगे ना कि हाँ मैं तो एक चैप्टर इतने घंटे में पढ़ गया, टाइम फैक्टर इंक्लूडेड है, इतने कम टाइम में भी तुमने इतना असरदार काम किया कि एक चैप्टर पढ़ लिया, दैट्स अ गुड प्रोडक्टिविटी, है ना। जब भी दो ECOSYSTEM को कंपेयर करना हो, अगर आपका कोई दोस्त बोले मैंने ECOSYSTEM का चैप्टर एक महीने में कंप्लीट किया है, तुम बोलो मैंने तो एक घंटे में कंप्लीट कर लिया, हु इज मोर प्रोडक्टिव? जो एक घंटे में कंप्लीट किया। तो हमेशा दो ECOSYSTEM को जब कंपेयर करना होता है तो प्रोडक्टिविटी चुना जाता है ECOSYSTEM फंक्शन के लिए, ठीक है। तो प्रोडक्टिविटी को हम कैसे डिफाइन करते हैं बेटा? प्रोडक्टिविटी को हम डिफाइन करते हैं रेट ऑफ बायोमास प्रोडक्शन, या आप कह सकते हो रेट ऑफ बायोमास फॉर्मेशन। अब दो प्रकार की प्रोडक्टिविटी होती है बेटा, एक होती है प्राइमरी और एक होती है सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी आपके सिलेबस में नहीं है बेटा, प्राइमरी प्रोडक्टिविटी NCERT बोलती है। और प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या होती है? वो बायोमास जो कि बनता है बेटा प्रोड्यूसर लेवल पर, ठीक है। एक पेड़ कितना वजन बढ़ा रहा है, बायो का मतलब क्या है? बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म, मास का मतलब है वजन। तो ऐसे समझना एक पेड़ कितना वजन बढ़ा रहा है फोटोसिंथेसिस करके, that is primary productivity at their level, ठीक है। अब ये सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी क्या है बेटा? सेकेंडरी जो हमारे कंज्यूमर्स होते हैं वो प्रोड्यूसर्स को खा लेते हैं और खाने के बाद जो वजन बढ़ाते हैं, बायोमास जो इंक्रीज होता है, फॉर्म होता है, उसको सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। तो ये किस लेवल पे बनती है बेटा? This is formed at, this is formed at consumer level, this is formed at consumer level, ठीक है। अब प्राइमरी प्रोडक्टिविटी भी दो टाइप्स की होती है, ठीक है। सेकेंडरी में इतना ही याद रखना है बेटा, इससे ज्यादा आपको नहीं जानना है। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी बेटा दो टाइप्स की होती है, एक होती है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और एक होती है बेटा ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। सबसे पहले देखो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी का डेफिनेशन लिखा हुआ है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है।
Biomass formation at producer level, तो वही चीज लिखी हुई है बेटा, रेट एट विच बायोमास बनता है किसके थ्रू, प्लांट्स के through during photosynthesis per unit area over a time period. Productivity में हमेशा टाइम पीरियड जरूर मेंशन करना, यही डिफरेंस है प्रोडक्टिविटी में और प्रोडक्शन में। अगर आपसे बोला जाए कि एक फैक्ट्री इतना माल बना रही है, ठीक है, अ, हजार टन समझ लो, कोई टाइम नहीं बता रही वो कि कितने साल में कितने महीने में वो हजार टन सामान प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो प्रोडक्शन बता रहे हैं। वहीं पर अगर वो बोले कि हम हजार टन बना रहे हैं छह महीने में, तो वो उनकी प्रोडक्टिविटी कहलाती है। NCERT ने खास तौर से प्रोडक्टिविटी और प्रोडक्शन को डिफरेंस बताया है। जब टाइम पीरियड लिया जाए, जैसे इसके डेफिनेशन में देखो टाइम पीरियड है, that means ये प्रोडक्टिविटी है। जब टाइम पीरियड ना हो, तुम सिर्फ बोलो कि मैं हजार न्यूमेरिकल्स कर लिया हूं फिजिक्स का, तो वो तुम्हारा प्रोडक्शन है, ठीक है। हजार न्यूमेरिकल तुमने दो दिन में किए हैं, छह दिन में किए हैं, सात दिन में किए हैं, वो तुम्हारी प्रोडक्टिविटी होएगी, ठीक है। तो प्रोडक्टिविटी को हमने मेजर कैसे करना होता है बेटा, इसको एक्सप्रेस करते हैं वेट में कर सकते हो या आप इसको एनर्जी में कर सकते हो। अगर वेट में करोगे तो यूनिट होती है ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर, और अगर एनर्जी में करते हो तो यूनिट होती है kilo calorie per metre square per year. तो ईयर is the time, ठीक है। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी दो टाइप की होती है बेटा, एक होता है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और एक होता है बेटा नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। ग्रॉस का मतलब होता है टोटल, एक प्लांट जितना भी टोटल बायोमास प्रोड्यूस करता है फोटोसिंथेसिस के थ्रू, उसको हम ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल बेटा ये प्लांट है, इस प्लांट ने फोटोसिंथेसिस के जरिए जो अपना बायोमास प्रोड्यूस किया है वो है 50 ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर। तो जितना भी ये बना रहा है टोटल, ये टोटल बना रहा है, तो इसको क्या बोलोगे, GPP, gross primary productivity. Gross का मतलब होता है टोटल। तो ये जितना भी खाना बनाया है, ये इनविटेशन देगा हर्बीवोर्स को कि हर्बीवोर आ जाओ और मुझे खा लो। इतना बेवकूफ तो है नहीं ना बेटा कि जितना भी इतने मेहनत की फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपना बायोमास बनाने के लिए दूसरों के लिए बना रहा है। अपने घर में आप खाना बनाते हो, मम्मी बनाती हैं तो अपने बच्चों के लिए बनाते हैं ना, अपने घर वालों के लिए बनाते हैं मोस्टली, ठीक है। हाँ, जब पार्टी वार्टी हो तो बात अलग है, अदरवाइज नहीं तो ऐसे पूरा खाना कैसरोल में बंद किया और बिना खाए, एक तो होता है ना कि चलो बहुत खा लिया उसके बाद परोस आए, है ना, ऐसा करते हैं हम।
खाना खुद के लिए बना रहे हैं ना, हमारा शरीर बेटा एटीपी जो बना रहा है अपने अंदर, वो किसके लिए बना रहा है? एटीपी तो हम दूसरों को दा, दान में भी नहीं दे सकते, अपने लिए बना रहा है ना। सिमिलरली बेटा इस प्लांट ने ये जो 50 ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर प्रोडक्टिविटी बनाई है, इसमें से खुद भी तो यूज करेगा। तो इसने जो फोटोसिंथेसिस करके इतना प्रोडक्टिविटी बनाया है, ये अपने खुद के लिए यूज करेगा, यूज्ड फॉर रेस्पिरेशन। ठीक है, अब इसमें से जो बच जाती है, खाना खा लिया तुमने, जो बच गया है वो प्लांट क्या करता है बेटा, हर्बीवोर्स को प्रोवाइड करता है जब हर्बीवोर्स उसको खाते हैं। ठीक है, तो जितना तुमने बनाया उसमें से अपने शरीर के लिए जो भी यूटिलाइज कर लिया, उसके बाद जो बच जाता है, left is available to, available to next trophic level. जैसे बेटा नॉर्मल सी चीज़ है कि एक एनुअल इनकम होती है, एनुअल इनकम एक साल की है, जो आपकी इनकम टोटल इनकम है वो एक साल की, तो वो क्या सारी की सारी बच जाती है, बचत हो जाती है उसकी? मम्मी पापा से पूछना नहीं, मम्मी पापा लोग कितनी सेविंग्स करते हैं, है ना। उसके बाद कट कुटा करके सारे खर्चे, थोड़ी सी बच जाती है नेट, है ना। सिमिलरली प्लांट ने टोटल ये बनाया है, बट टोटल की टोटल नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल को पास नहीं हो पाएगी। इसमें से प्लांट खुद भी बहुत खर्चा करता है, खर्चा करने के बाद जो बच जाता है बेटा, जो लेफ्ट हो जाता है, उसको हम नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। जैसे खर्चा वर्चा करने के बाद जो इनकम बचा रह जाता है उसको नेट इनकम कहा जाता है, है ना, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो यही नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी बेटा अवेलेबल होगी हर्बीवोर, जब हर्बीवोर इनको खाने आएगा। ठीक है, तो एनपीपी को कैसे डिफाइन करते हो? वो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी जो बच जाती है और यही प्राइमरी प्रोडक्टिविटी अवेलेबल है नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल को जो इनको खाने आते हैं। जैसे केबीसी वगैरह देखते होगे ना बेटा, अगर कोई एक करोड़ रुपए जीत रहा है तो एक करोड़ रुपए ट्रांसफर थोड़ी होते हैं, वो तो दिखाते हैं, लेकिन नीचे पड़ा होगा, लिखा होता है ना कि जो भी इनकम जीता है that is subject to taxes, tax वगैरह कट जाता है बेटा, एक करोड़ में अठारह परसेंट तुम टैक्स वगैरह काट लो, गिफ्ट टैक्स अलग होते हैं, तो उसके बाद माइनस करने के बाद जो इनकम बचती है वो उनके अकाउंट में जाती है। तो टोटल ग्रॉस कितना था? वन करोड़, काटा पीटा बच गया नेट, तो नेट कितना आया फॉर एग्जाम्पल सेवेंटी फाइव लैक्स। तो वही हिस्सा है बेटा ग्रॉस और नेट का। ठीक है, तो आ जाओ अब।
आ जाओ। So gross gross primary productivity क्या होता है? रेट ऑफ प्रोडक्शन और सिंथेसिस ऑफ ऑर्गेनिक मैटर जो प्रोड्यूसर बनाता है during photosynthesis per unit area and time. Net primary productivity क्या होता है, जो अभी आपको समझाया, नेट मतलब बचा हुआ, ठीक है। रेट ऑफ बायोमास प्रोडक्शन जो कि स्टोर करता है प्रोड्यूस, प्रोड्यूसर, जो बचा रह जाता है in excess of respiratory utilization, मतलब रेस्पिरेटरी यूटिलाइजेशन के बाद जो बचा रह जाता है per unit area and time, उसको हम नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। कैलकुलेट कैसे करोगे? एनपीपी कैलकुलेट की जाती है, NPP is equals to GPP minus R. GPP मतलब ग्रॉस, टोटल में से तुमने रेस्पिरेटरी के लिए कितना यूटिलाइज किया अपने पर्पस के लिए, उसमें से जो माइनस कर लोगे जो बचा रह जाएगा, that is net primary productivity. देखो नोट पॉइंट में लिखा हुआ है बेटा, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी ही अवेलेबल बायोमास है जो नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल को मिलता है। अब क्या-क्या चीजें बेटा प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को इफेक्ट कर सकती हैं। सबसे पहला बात बेटा, आपको इलेवेंथ क्लास में आपने सुना होगा कि सी फोर प्लांट्स को ज्यादा प्रोडक्टिव कहा जाता है क्योंकि वो बेटर एफिशिएंट है, उनकी फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी ज्यादा है। तो जो ज्यादा फोटोसिंथेसिस एफिशिएंटली करेगा उसकी प्रोडक्टिविटी अच्छी होगी, for example C four plants. अब क्यों बेटा सिक्स्थ क्लास से पढ़ते हो, सिक्स्थ क्लास की किताब में ली चीज लिखी हुई है कि ट्रॉपिक ज्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, कभी सोचा है क्यों? ज्योग्राफी पढ़ी थी ना, इक्वेटर के पास ही ट्रॉपिक्स, ट्रॉपिकल जोन होते हैं ना, तो वहां पर भर भर के सूर्य की किरणें आती है, सोलर रेडिएशन। जहां पर ज्यादा सोलर रेडिएशन होगा बेटा वहां पर प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी। तो सोलर रेडिएशन का भी प्रोडक्टिविटी डिसाइड करने में कितना इंपॉर्टेंट रोल है। देन टेम्परेचर, सोलर रेडिएशन जहां टेम्परेचर ज्यादा वहां, और टेम्परेचर ज्यादा जहां प्रोडक्टिविटी वहां, ठीक है। Same goes with soil moisture and availability of nutrients. ये सारे फैक्टर्स डिटरमाइन करते हैं किसी जगह की प्रोडक्टिविटी। अब ये सब कहानी बताने के बाद एनसीईआरटी कहती है कि प्रोडक्टिविटी कैलकुलेट की गई बायोस्फीयर की, ओवरऑल बायोस्फीयर की, और कैलकुलेट करने के बाद प्रोडक्टिविटी आई 170 बिलियन टन्स, जिसमें से बोला गया कि ओशन की प्रोडक्टिविटी सिर्फ 55 बिलियन टन्स थी, मतलब रेस्ट 115 बिलियन टन्स किसकी थी? टेरेस्ट्रियल की। अगर तुम अपना अर्थ का मैप देखोगे तो 70% तो ओशन है, ओशन का एरिया इतना ज्यादा है तो प्रोडक्टिविटी भी ऐसा लगा था उसका ही ज्यादा होगा, बट कहानी पड़ गई उल्टी, फॉरेस्ट का ज्यादा प्रोडक्टिविटी आया और ओशन का कम आया। अब लोगों का सर चकरा गया, इतना ज्यादा एरिया के साथ इतनी सी प्रोडक्टिविटी, तो सब रीजन ढूँढने लगे। तो रीजन क्या निकल करके आया, देखो वो भी लिखा हुआ है, reason for the low productivity of ocean, light. Ocean बेटा आपने सबने पढ़ा होगा, ये देखो this is the ocean. Ocean में सबसे नीचे की लेयर तक लाइट पहुंच ही नहीं सकता।
ठीक है, क्योंकि लाइट नीचे इतनी एनर्जी नहीं है कि हर लेयर ऑफ वाटर में पहुंच सके, तो अवेलेबिलिटी ऑफ लाइट लिमिटेशन बन गया। दूसरा बेटा, हर न्यूट्रिएंट यहां पर अवेलेबल नहीं है, न्यूट्रिएंट भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, लाइट भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, और ये दोनों ही फैक्टर ओशन में हर लेयर तक नहीं थे अच्छे से। नाइट्रोजन एक बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल होता है, न्यूट्रिएंट होता है जो प्रोडक्टिविटी को डिटरमाइन करता है, नाइट्रोजन ही अवेलेबल नहीं होता है ओशन में। तो देखो, पहला तो लाइट, क्योंकि ये जैसे जैसे नीचे जाते जाते हो लाइट घटती चली जाती है विद डेप्थ। दूसरा nutrient, most limiting nutrient marine ecosystem का होता है नाइट्रोजन। लिमिटिंग का मतलब इसकी डिमांड ज़्यादा है बट इसकी अवेलेबिलिटी उस जगह पर कम है, और इन्हीं दोनों रीजंस की वजह से ओशन अपने इतने बड़े एरिया के साथ भी बहुत कम प्रोडक्टिविटी में कंट्रीब्यूट करता है। फॉरेस्ट के साथ ऐसा नहीं है बेटा, लाइट जाती है, ठीक है, हर्ब्स को भी मिलेगी, श्रब्स को भी मिलती है, ट्रीज को भी मिलती है, इनको इतनी प्रॉब्लम नहीं है जितने पानी वाले में प्रॉब्लम है। नाइट्रोजन भी ठीक ठाक है हमारे यहाँ, इसी वजह से टेरेस्ट्रियल कम एरिया के साथ भी ज़्यादा प्रोडक्टिव हो गया। सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी मैंने आपको ऑलरेडी बता दी थी, ये वो प्रोडक्टिविटी होती है जो कंज्यूमर्स के लेवल पर प्रोड्यूस करती है जब ये प्रोड्यूसर्स को खाते हैं। ठीक है जी, तो यहां तक हमने समझा है बेटा प्रोडक्टिविटी के बारे में, जो पहला ecosystem फंक्शन है हमारा। ओके, नेक्स्ट जो हम पढ़ने वाले हैं बेटा, next function that would be decomposition. Decomposition का लेटर मतलब सबको पता होगा बेटा, डीकम्पोजिशन का मतलब होता है तोड़ना। ठीक है, तोड़ता कौन है बेटा? डीकम्पोजर्स, है ना। तो यहां पर किसका डीकम्पोजिशन होने वाला है बेटा? जो चीज मर चुके हैं, dead remains, dead remains of plants and animals, इनको हम क्या कहते हैं बेटा? इनको हम कहते हैं डेट्रिटस। करता कौन है बेटा? डीकम्पोजर्स। अब डीकम्पोजर्स कहां पर होते हैं? अगर देखो टेरेस्ट्रियल ecosystem में, ठीक है, this is terrestrial ecosystem, तो अगर टेरेस्ट्रियल ecosystem में डीकम्पोजिशन होना है तो डीकम्पोजिशन होती है सॉइल में। Decomposers present in upper layer of soil.
in terrestrial ecosystem. लेकिन अगर पानी में चलना है, एक्वेटिक ecosystem में है, तो डीकम्पोजर्स कहाँ होते हैं बेटा? नीचे। Decomposers, decomposers present in lower strata of ecosystem, lower strata of ecosystem. ठीक है, तो ये तो हमने बता दिया कहाँ कहाँ पर चलेगी। टेरेस्ट्रियल में है क्योंकि डिकम्पोजर्स ऊपर की तरफ है तो ऊपर की तरफ चलेगी। एक्वेटिक ecosystem है, पानी वाला बॉडी है, डिकम्पोजर्स नीचे की तरफ है तो नीचे की तरफ चलेगी। अब क्या-क्या चीजें अफेक्ट करेंगी डिकम्पोजिशन को, ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा केमिकल नेचर। अगर हमारा डेट्रिटस केमिकल कंपाउंड अगर लिग्निन, टेनिन्स, रेजिन्स में रिच हुआ तो ऑब्वियसली तोड़ने में वक्त लगेगा बेटा। ऑब्वियसली जो हार्ड चीज़ है उसको तोड़ना डिफिकल्ट है, है ना, और जो नॉर्मल चीज़ है, इतनी सॉलिड नहीं है, उसको तोड़ना वुड बी इजी। तो detritus, if detritus is rich in tannins, lignins, ये सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, तो डिकम्पोजिशन क्या हो जाएगी बेटा? बाय डिफॉल्ट डिकम्पोजिशन हो जाती है स्लो। अगर हमारा detritus, if detritus is rich in water soluble substance, water soluble substance, तो डिकम्पोजिशन हो जाएगी फास्ट, जल्दी जल्दी होगी। तो ये हो गया कि जिसका डिकम्पोजिशन करना है उसका केमिकल नेचर क्या है। डिकम्पोजिशन करना किसका होता है? डेट्रिटस का, ठीक है। दूसरा जो फैक्टर है बेटा टेम्परेचर। अगर टेम्परेचर बेटा 10 डिग्री से कम है तो डिकम्पोजिशन स्लो होगी, क्योंकि डीकम्पोजिशन करता कौन है बेटा? डीकम्पोजिशन करते हैं decomposers, bacteria and fungi. Bacteria and fungi को ग्रो करने के लिए, प्रॉपर काम करने के लिए वार्म एंड मॉइस्ट कंडीशन चाहिए। वार्म बेटा 10 डिग्री में तो ठंड आ गया, वार्म कहाँ से आया? इसीलिए 10 डिग्री से कम होगा तो डिकम्पोजिशन बहुत ही स्लो हो जाएगा, क्योंकि ऑर्गेनिज्म ही बड़े स्लो हो जाते हैं इस टेम्परेचर पर। बट अगर इससे ज्यादा हुआ, फॉर एग्जाम्पल इन ट्रॉपिक्स ट्रॉपिक्स का जैसे टेम्परेचर तेईस डिग्री के अराउंड या उससे ज्यादा होता है, तो इस जगह पर डिकम्पोजिशन क्या होगी, फास्ट। तो पहले हमने देखा केमिकल नेचर, दूसरे हमने देखा टेम्परेचर, उसके बाद मॉइस्चर। बेटा मैंने क्या कहा, warm and moist condition favourable होती है बैक्टीरिया एंड फंजाई के लिए, तो मॉइस्चर बहुत जरूरी है उनके ग्रोथ के लिए, है ना। तो देखो moisture is the third factor which is going to influence decomposition. Moisture नहीं है वहां पे, डिकम्पोजर्स नहीं मिलेंगे डिकम्पोजिशन करने के लिए, तो डिकम्पोजिशन ऑब्वियसली स्लो हो जाएगी। दूसरा एरेशन। एरेशन का मतलब होता है ऑक्सीजन। बेटा ऑक्सीजन ही नहीं होंगे तो वो काम कैसे करेंगे, ऑक्सीजन चाहिए होता है। डिकम्पोजिशन एक एरोबिक प्रोसेस है, ठीक है, एनारोबिक प्रोसेस नहीं है, तो ऑक्सीजन चाहिए। तो ये चारों फैक्टर्स मिलकर के बेटा डिकम्पोजिशन को हेल्प कराने में, इफेक्ट करने में, इन्फ्लुएंस करने में मदद करते हैं। अब देखो यहाँ पर एक नोट पॉइंट लिखा हुआ है। नोट पॉइंट क्या है बेटा, देखो जो टेम्परेचर है जो मैंने बताया और जो बताया सॉइल मॉइस्चर, ये सबसे दो इंपॉर्टेंट क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं। अगर आपसे पूछा जाए दो इंपॉर्टेंट क्लाइमेटिक फैक्टर को डिस्कस करिए, तो आप एक तो करना टेम्परेचर जो बताया है, दूसरा करना सॉइल मॉइस्चर। ये सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि ये रेगुलेट करते हैं डीकम्पोजिशन को through their effect on the activity of soil microbes. क्योंकि अगर सॉइल माइक्रोब्स जो हमारे क्या होते हैं बेटा, डीकम्पोजर्स, यही एक्टिव नहीं होंगे, यही सही तरीके से ग्रोथ नहीं करेंगे, तो डीकम्पोजिशन कैसे चलेगा। अब ये दोनों क्लाइमेटिक फैक्टर कैसे डीकम्पोजर्स को इन्फ्लुएंस करते हैं, इफेक्ट करते हैं, तो देखो लिखा हुआ है जो वार्म एंड मॉइस्ट इन्वायरमेंट होता है यही फेवर करता है डीकम्पोजिशन को, क्योंकि वार्म एंड मॉइस्ट कंडीशन सबसे फेवरेबल टाइम होता है डीकम्पोजर सॉइल माइक्रोब्स के ग्रोथ के लिए। तीसरा पॉइंट देखो क्या लिखा हुआ है, जब टेम्परेचर लो होता है और अगर एनारोबिक कंडीशन होती है तो डीकम्पोजिशन इनहिबिट हो जाता है, रुक जाता है, resulting in the buildup of organic material. बेटा तुम्हारे ecosystem में, जंगल में जा रहे हो, पेड़ तो गिर रहे हैं, मर रहे हैं, जानवर मर रहे हैं, बट उनको कोई डीकम्पोज करने के लिए नहीं है क्योंकि वहां पर एनारोबिक कंडीशन है, टेम्परेचर लो है, तो बेटा कचड़े पहाड़ की तरह बिल्डअप होते चले जाएंगे because there is no decomposers. तो हमारे इन्वायरमेंट में डीकम्पोजर्स बहुत अच्छे हैं साफ सफाई करने के लिए, वही हैं जो डेड रिमेन्स को किल करते हैं, ठीक है, प्लांट का हो चाहे एनिमल का हो। क्लियर है? उसके बाद बेटा मैं आपको बताती हूँ कि डिफरेंट स्टेप्स क्या है डीकम्पोजिशन के। What are the different steps of decomposition?
ये रूम खाली है ना बगल वाला इन्वर्टर फिर पूरा नीचे जाना पड़ेगा हमको।
Okay, so let's see these different steps of decomposition. So different steps क्या है बेटा डिकम्पोजिशन के? आप देखो बेटा, आपके यहाँ पर एक, यहाँ पर एक पेड़ बना हुआ है, ठीक है। That means हम टेरेस्ट्रियल का देख रहे हैं, और टेरेस्ट्रियल में क्या बताया था बेटा, जो डीकम्पोजर्स है वो कहाँ रहते हैं? सॉइल के अपर लेयर में। तो जब ये इसका कोई पार्ट या ये पूरा का पूरा प्लांट मर जाएगा तो इसका decomposition upper layer of soil में चलेगा, because decomposers वहीं पर रहते हैं। मान लो NCERT ने लिखाई है, दिखाया है कि इसकी एक पत्ती गिर गई, ठीक है, ये पत्ती अब क्या गिर गई है, अपने पेड़ से अलग हो गई है, that means इसको डिकम्पोज करना है। तो ये क्या बन गई है बेटा? डेट्रिटस। ये किसका पार्ट बन चुकी है बेटा? डेट्रिटस। डेट्रिटस क्या होता है बेटा? रॉ मटेरियल होता है डिकम्पोजिशन का, ठीक है। अब देखो green leaves falls on the ground. अब आप देखो, आपने देखा होगा वो पत्ती कुछ टाइम के बाद नेचर से गायब हो जाती है क्योंकि वो डिकम्पोज हो जाती है, ठीक है, उसका डिकम्पोजिशन हो जाता है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, कुछ पत्तियों को कौन खा लेता है? इंसेक्ट्स एंड अदर एनिमल्स, और जो न्यूट्रिएंट होता है then enter into the food web. अगर इस पत्ती को कोई बकरी वगैरह खा गई तो that means वो फूड चेन का पार्ट हो गया, ठीक है, वो फ्लो ऑफ एनर्जी में इन्वॉल्व हो गया। वो फूड चेन क्या होता है वो आगे पढ़ लोगे। या फिर हो सकता है कुछ हिस्से पर, ये देखो ये क्या है बेटा, अर्थवॉर्म, या आप इनको कह सकते हो टर्माइट्स, ठीक है। ये क्या है बेटा, ये आपके डेट्रीवोर्स हैं। डेट्रीवोर्स क्या करते हैं बेटा, डेट्रिटस पे फीड करते हैं। और क्या करते हैं, जैसे ये इतना बड़ा है ना तो इसको छोटे-छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट कर देंगे and make them into smaller particles. ऐसा क्यों बेटा? जैसे बेटा आप रोटी खाते हो, ठीक है, तो रोटी का एक टुकड़ा बाइट अपने मुंह में डाल रहे हो तो पूरा का पूरा रोटी तो निगल नहीं पाओगे, निगलना, निगल जाओगे भी फायदा नहीं होगा, क्योंकि उस रोटी का निवाला जो तुमने पूरा निगल लिया है, अब अजगर तो है नहीं ना बेटा हम, उसका डाइजेशन हमारे पेट में अच्छा नहीं होगा, क्योंकि डाइजेशन वाली जो एंजाइम्स होती है ना वो बेटर तब करती हैं जब छोटे-छोटे पार्टिकल्स हों। तो इसीलिए बेटा जब हम खाना खाते हैं तो उसको चबाते हैं, चबाने से क्या होता है, छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूट जाता है। तो छोटे particles have larger surface area और एंजाइम ऐसे एरिया पर, ऐसे पार्टिकल पर ज़्यादा अच्छे से काम कर पाती हैं। इसीलिए डेट्रिटस पर सबसे पहले डेट्रीवोर्स फीड करते हैं, सो that उस बड़े पार्टिकल को छोटे-छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट कर पाएं and Then it will be decomposed by, लेकिन ये बात यहाँ नहीं लिखते हैं। जो ये पहला स्टेप होता है जहां पर डेट्रीवोर्स वर्क करते हैं, ये सबसे पहला स्टेप होता है डिकम्पोजिशन का, जिसको हम फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। फ्रेगमेंटेशन में नाम में ही देखो मतलब छुपा हुआ है तोड़ना, तो इसमें बड़े डेट्रिटस पार्टिकल को छोटे-छोटे में कन्वर्ट कराया जाता है। जब आगे जाकर के बैक्टीरिया फंजाई की जरूरत पड़े, जब वो एंजाइम सिक्रीट करे, तब आसानी से इनको और तोड़ा जा सके, इन पे डाइजेशन वगैरह करवाया जा सके, डिकम्पोजिशन सॉरी। अब उसके बाद क्या होता है बेटा, कुछ जब ये डेट्रिटस इस पत्ती पर फीड कर रहे होते हैं तो कुछ न्यूट्रिएंट्स यहीं से रिलीज होकर के सॉइल में मिल जाते हैं। तो ये जो सेकेंड स्टेप दिखाया है, this is the second step, ठीक है। तो सेकेंड स्टेप डिकम्पोजिशन का क्या होता है, लीचिंग। लीचिंग को हम कैसे डिफाइन करते हैं कि जब फ्रेगमेंटेशन चल रही होती है, जब डेट्रिटस को तोड़ते हैं स्मॉलर पार्टिकल्स में, उसी दौरान कुछ वाटर सॉल्युबल न्यूट्रिएंट्स अगर निकल रहे हैं उस फ्रेगमेंटेशन से, तो वो लीच आउट होकर के बह करके सॉइल में चले जाते हैं, नीचे की तरफ डिपॉजिट हो जाते हैं। उसके बाद क्या होता है बेटा, अभी पूरी तरीके से यहाँ पर डेट्रीवोर्स ने फीड तो किया है बट प्रॉपर डिकम्पोजिशन हुआ नहीं है। तो तीसरा स्टेप चलता है बेटा, जिसको हम क्या कहते हैं, कैटाबॉलिज्म। अब कैटाबॉलिज्म और फ्रेगमेंटेशन में फर्क क्या है बेटा? फ्रेगमेंटेशन का मतलब भी होता है तोड़ना, कैटाबॉलिज्म का मतलब भी तोड़ना होता है, बट फ्रेगमेंटेशन फर्स्ट स्टेप होता है, इसमें बड़े डेट्रिटस पार्टिकल को छोटे में कन्वर्ट कराया जाता है और ऑर्गेनिज्म कौन करता है, डेट्रीवोर्स। कैटाबॉलिज्म में बेटा डीकम्पोजर्स कर रहे होते हैं और वो डीकम्पोजर्स के नाम क्या है, bacteria and fungi. Bacteria and fungi, वो जो छोटे छोटे पार्टिकल हैं, इसने इसने बड़ी बड़े पत्ती को डेट्रिटस ने इतने छोटे स्मॉलर पार्टिकल में कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। अब उस पर कौन फीड करता है, bacteria and fungi. Bacteria and fungi कुछ एंजाइम्स रिलीज कर, सिक्रीट करते हैं और वो एंजाइम्स फिर उन बचे हुए मटेरियल पर डिकम्पोज और डाइजेस्ट करती हैं, तो उनसे जो inorganic mineral like CO2 water निकलता है, तब जाकर के हमारी डिकम्पोजिशन कंप्लीट हो जाती है। तो क्योंकि बैक्टीरिया और फंजाई एंजाइम सिक्रीट करना था, इसीलिए एंजाइम्स बेटर कब करते हैं बेटा, जब पार्टिकल छोटा हो, इसलिए सबसे पहले स्टेप में पार्टिकल को छोटा करवाया जाता है, ठीक है। तो देखो लिखा हुआ है लीव्स पार्शली कंज्यूम की जाती हैं decomposers such as fungi and bacteria and they begin to lose form and become litter, ठीक है। तो ये वाला क्या दिखा रहा है, कैटाबॉलिज्म। उसके बाद क्या होता है बेटा, फोर्थ स्टेप, फर्दर डिकम्पोजिशन कौन करता है, earthworm, bacteria, soil mites, fungi etcetera. और डीकम्पोजिशन के बाद इसके अंदर का जो मिनरल है वो रिलीज होकर के सॉइल में आ जाता है, इसको बोलते हैं बेटा मिनरलाइजेशन।
क्या बोलते हैं? मिनरलाइजेशन। और इसी दौरान बेटा डीकम्पोजिशन जब कंप्लीट नहीं होती है, पार्शियली डिग्रेडेड डेट्रिटस को ह्यूमस कहा जाता है, ह्यूमस के बनने को ह्यूमिफिकेशन कहा जाता है। और ह्यूमस में भर भर के बेटा इनऑर्गेनिक मिनरल्स हैं, रिजर्वायर ऑफ न्यूट्रिएंट्स है, उसी से न्यूट्रिएंट रिलीज होते हैं, तो उसको हम बोलते हैं मिनरलाइजेशन। ठीक है, और कहाँ आ जाते हैं? सॉइल में। और फिर सॉइल में आ गए, ये पेड़ भी सॉइल में, तो सॉइल वापस से प्लांट एब्जॉर्ब कर लेगा और न्यूट्रिएंट वापस से ट्री में चला जाएगा। ठीक है, तो देखो ये this is a cycling of nutrient. तो डीकम्पोजिशन और डीकम्पोजर्स क्या करते हैं बेटा? न्यूट्रिएंट को साइक्लिंग करने में मदद करते हैं। ठीक है, इसी तरीके से। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे बेटा तीसरे फंक्शन की, जिसका नाम है एनर्जी फ्लो। एनर्जी फ्लो का मतलब क्या है बेटा? ECOSYSTEM एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को खाता है, तो there is a flow of energy, और उस खाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं बेटा? फूड चेन। ठीक है, तो एनर्जी का जो फ्लो होता है बेटा वो यूनिडायरेक्शनल होता है। एनसीईआरटी कहती है that is unidirectional. Unidirectional का मतलब क्या है? एनर्जी हमेशा कहाँ से आती है बेटा? एनर्जी हमेशा आती है सन से, फिर जाती है किसके पास? प्रोड्यूसर्स के पास। प्रोड्यूसर्स को कौन खा जाता है बेटा? कंज्यूमर्स। तो हमेशा इसी डायरेक्शन में एनर्जी का फ्लो होता है, इसलिए एनर्जी के डायरेक्शन को एक डायरेक्शन कहा गया है, यूनिडायरेक्शनल। ठीक है, और एनसीईआरटी में कहा हुआ है जो एनर्जी का फ्लो है, हमारे दो लॉ हैं थर्मोडायनेमिक्स में, डायनेमिक्स की, उसको वो फॉलो करते हैं। सबसे पहला लॉ जो ये फॉलो करते हैं कि एनर्जी कभी क्रिएट नहीं की जा सकती ना डिस्ट्रॉय की जा सकती है, ये बस वन फॉर्म ऑफ एनर्जी से दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट होती है। जैसे बेटा सन है, सन कैसा है बेटा? सन एक फिजिकल फॉर्म ऑफ एनर्जी है। ठीक है, प्लांट इसको जैसे ये इसको ऐसे बना लेते हैं, ये सन है। सन क्या है बेटा? एक फिजिकल फॉर्म ऑफ एनर्जी। इसको कौन एब्जॉर्ब करता है? प्लांट एब्जॉर्ब करता है, और इस एनर्जी को फिर वो अपने खाने में कन्वर्ट कर लेता है, ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट बना करके। तो वो क्या है बेटा? एक केमिकल फॉर्म ऑफ एनर्जी। तो तुमने एक फिजिकल फॉर्म ऑफ एनर्जी को केमिकल फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया, तो एनर्जी ना तुमने क्रिएट की ना तुमने डिस्ट्रॉय की, तुमने सिर्फ क्या किया है? वन फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया है। अब ये केमिकल फॉर्म कौन खा जाएगा बेटा? कंज्यूमर्स खा जाएंगे, तो उनके पास ट्रैवल कर जाएगी। तो इसी तरीके से एनर्जी का फ्लो होता रहता है थ्रू the ecosystem.
ठीक है, उसके बाद दूसरा लॉ क्या कहता है बेटा, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, कि एनर्जी का ट्रांसफर तब तक नहीं होता जब तक कि वो एकम्पनी ना किए जाए बाय डिग्रेडेशन और डिसिपेशन ऑफ एनर्जी। जैसे फॉर एग्जाम्पल प्लांट के पास बेटा दस हजार जूल है एनर्जी का, तो मान लो इसको गोट ने खाया, तो गोट के पास क्या दस हजार joule as it is transfer हो जाता है? नहीं बेटा, नब्बे प्रतिशत जो एनर्जी है वो तो लॉस्ट हो जाती है। लॉस का कारण हो सकता है प्लांट ने जो खाया है, दस हजार जूल बनाया है, इसमें से अपने पर्पस के लिए भी तो यूज करेगा, इसमें कुछ आ, दूसरी एक्टिविटीज भी करेगा, रेस्पिरेशन करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा, व्हाटसोएवर, ठीक है। उसके बाद जो बचा रह जाता है वो दस प्रतिशत, वो दस प्रतिशत ही आगे ट्रांसफर होता है बेटा। तो नब्बे हजार का सिर्फ टेन परसेंट ही गोट को मिलेगा, बाकी सारा लॉस्ट हो चुका होगा। तो ट्रांसफर तो हुआ बट ट्रांसफर के साथ लॉस भी हुआ। तो तब तक एनर्जी का ट्रांसफर नहीं होता जब तक कि कुछ एनर्जी हीट के फॉर्म में लॉस ना हो जाए। इसको हम कहते हैं सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। क्या कहते हैं बेटा इसको? इसको हम कहते हैं सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। इसके लिए एनसीईआरटी ने इमेजेस भी ऐड कर रखी हैं जहां पर फूड चेन पढ़ाया है, ठीक है। वहां पर देखो हर के बाद हीट का लॉस दिखाया है, ट्रांसफर तो हो रहा है बट हर के बाद हीट का लॉस भी दिखा रहा है, because energy transfer will be accompanied by loss of heat, then only it will suit this law, ठीक है। उसके बाद ये एनर्जी का फ्लो होता ही कैसे बेटा? फूड चेन के थ्रू। फूड चेन को डिफाइन कैसे करते हैं बेटा? प्रोसेस ऑफ ईटिंग, कोई किसी का खाना बनता है, कोई किसी को खा जाता है, एंड बीइंग ईटन। और इसी तरीके से बहुत सारे फूड चेन कनेक्टेड हो तो जाल बन जाता है, उसको फूड वेब कहते हैं, ठीक है। तो थ्री टाइप्स के फूड चेन होते हैं बेटा, ठीक है। एक होता है तुम्हारा ग्रेजिंग फूड चेन, एक दूसरे को चरने वाला फूड चेन जिसको प्रेडेटर कहते हैं, इसमें ऑर्गेनिज्म एक दूसरे को खाता है। एक को बोलते हैं डेट्रिटस फूड चेन जिसको हम सेप्रोफिटिक फूड चेन कहते हैं, और एक होता है पैरासिटिक फूड चेन, ये आपके सिलेबस में नहीं है बेटा, एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है। तो सबसे पहले देखो ग्रेजिंग फूड चेन के बारे में, जिसको प्रेडेटर कहते हैं। इसमें क्या क्या आता है बेटा? इसमें आ जाते हैं तुम्हारे प्रोड्यूसर्स, प्रोड्यूसर्स को कौन खा जाते हैं? कंज्यूमर्स। और जब ये दोनों मर जाते हैं तो कौन पिक्चर में आता है? डिकम्पोजर्स। इनका सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है बेटा? सन। प्रेडेटर वालों के लिए जो एनर्जी आएगी वो सन से आएगी। और एक्वेटिक ecosystem में पानी में जो फूड चेन चलता है बेटा वो ग्रेजिंग फूड चेन ही चलता है। ऐसा नहीं कि टेरेस्ट्रियल में ग्रेजिंग नहीं चलता, डियर खाना बन जाता है ना टाइगर का, और डियर किसको खाता है? पेड़ को, प्लांट को, हर्बीवोर है क्योंकि। तो हमारे ecosystem टेरेस्ट्रियल वाले में भी चलता है, बट ज्यादातर ये वाला एनर्जी फ्लो सिस्टम कहाँ कॉमन है? एक्वेटिक ecosystem में।
तो देखो यहाँ पर एग्जाम्पल भी लिखा हुआ है बेटा ग्रेजिंग फूड चेन का, टेरेस्ट्रियल फूड चेन का इन्होंने एग्जाम्पल लिया है कि ग्रास को कौन खा जाता है, ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को कौन खा जाता है, फ्रॉग, फ्रॉग को कौन खा जाएगा, स्नेक, स्नेक को कौन खा जाएगा, ईगल। ठीक है, ग्रास क्या है बेटा आपका, प्राइमरी प्रोड्यूसर। ठीक है, जो ग्रास को खाए वो प्राइमरी कंज्यूमर, जो फ्रॉग को खाए वो सेकेंडरी कंज्यूमर, जो स्नेक को, जो सॉरी उल्टा बोल रही हूं मैं, ग्रास प्राइमरी प्रोड्यूसर है, ये सेकेंड लेवल पर है, बट ग्रास हॉपर ग्रास को खा रहा है प्राइमरी कंज्यूमर, सबसे पहली बार कंज्यूम किया, फ्रॉग ने ग्रास हॉपर को खाया सेकेंडरी कंज्यूमर, स्नेक ने फ्रॉग को खाया ये टर्जरी कंज्यूमर, और इसने स्नेक को खाया इसको टॉप कंज्यूमर या टॉप कार्निवोर बोलते हो। ये जितने भी लेवल्स हैं बेटा 1 2 3 4 5, the levels involve in food chain, इसको ट्रॉफिक लेवल कहते हैं। ये जो ट्रॉफिक वर्ड है ना, levels involved in food chain, इसको ट्रॉफिक लेवल कहते हैं। ट्रॉफिक का मतलब होता है न्यूट्रिशन। तो ये सबसे पहला लेवल है trophic level 1, this is trophic level 2, this is trophic level 3, this is trophic level 4, this is trophic level 5। हमेशा आप देखो 5 से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल का नंबर नहीं होना चाहिए, क्योंकि बेटा अगर प्लांट के पास <clears throat> 10,000 जूल है, ठीक है, तो ग्रास हॉपर को कितनी मिलेगी बेटा? ग्रास हॉपर को तो 10% ही मिलेगा ना, 10% ऑफ 10,000, कैलकुलेट कर लो 10% ऑफ 10,000 कितना हुआ, 1000 जूल। तो देखो 10,000 से सीधा 1000 पर आ गया। अब फ्रॉग को कितनी मिलेगी बेटा? फ्रॉग को इसकी 10% मिलेगी, टेन अपॉन हंड्रेड इंटू हजार, सौ जूल। सांप को कितनी मिलेगी जब इस फ्रॉग को खाएगा? तो सांप को मिलेगी इसकी 10%, तो 10 आउट ऑफ 100 इंटू 100, 10 जूल। स्नेक को कौन खा रहा है? ईगल। ईगल को देखते हैं कितनी एनर्जी मिलेगी, 10 अपॉन 100 इंटू 10, 1 जूल। तो आप देखो जैसे जैसे हम आगे जाते जा रहे हैं एनर्जी कितनी कम पहुंच रही है लास्ट वाले ट्रॉफिक लेवल को। कहाँ शुरुआत किया था 10,000 तक और इसको कितनी मिली, 1 जूल। इसीलिए कहते हैं कि ट्रॉफिक लेवल का नंबर ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर अब ईगल को कोई खाएगा तो आप सोचो इसको कम कितनी एनर्जी मिलेगी। इसीलिए number of trophic level in a food chain should be limited to 3 to 5 only, इससे ज़्यादा नहीं।
अब कोई इसको खा गया तो कोई कुछ कर नहीं सकता, लेकिन उसको एनर्जी बहुत कम मिलेगी, फूड चेन एनर्जी फ्लो बहुत कम एफिशिएंट हो जाती है फिर, ठीक है। इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि ट्रॉफिक लेवल इतने ही होने चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो ये जो मैंने आपको पढ़ाया है बेटा, इस पर क्वेश्चन भी आता है, इसको बोलते हैं टेन परसेंट लॉ, कि जब भी एनर्जी का फ्लो होता है through different trophic level in a food chain, सिर्फ दस परसेंट एनर्जी ही ट्रांसफर होती है, ठीक है। उसके बाद <clears throat> ये देखो, यहाँ पर एक्वेटिक फूड चेन का एग्जाम्पल लिया हुआ है। एक्वेटिक फूड चेन क्या है बेटा, यहाँ पर देखो फाइटोप्लैंक्टन को कौन खा रहा है, जू प्लैंक्टन। जू प्लैंक्टन को स्मॉल फिश, स्मॉल फिश को कौन खा जा रहा है, लार्ज फिश। ये तुम्हारे प्रोड्यूसर्स हैं, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, प्राइमरी प्रोड्यूसर, तभी तो फाइटो वर्ड लगा हुआ है। ये प्राइमरी कंज्यूमर, जो इनको खाए सेकेंडरी कंज्यूमर, जो इनको खाए टर्शरी कंज्यूमर। लार्ज फिश को बर्ड खा, बर्ड खा सकती है, पंछी है ना, तो बर्ड खा जाएगी बेटा, तो वो टॉप कार्निवोर हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद ये पहला ट्रॉफिक लेवल है T one, this is T two, this is three three, this is T four, ठीक है। अब डेट्रिटस फूड चेन क्या होता है बेटा, वो फूड चेन जो डेट्रिटस से शुरू हो। देखो डेट्रिटस पर कौन फीड करता है, अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म को कौन खा जाता है, स्पैरो। स्पैरो को कौन खा जाता है, फैल्कन। तो जब भी फैल्कन एक बड़ी बर्ड होती है बेटा, जब भी फूड चेन डेट्रिटस से शुरू हो तो उसको बोलते हैं डेट्रिटस फूड चेन या सेप्रोफिटिक फूड चेन। टेरेस्ट्रियल में बेटा लोग मरते रहते हैं, डेट्रिटस बनता रहता है, इसी वजह से टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM में डीएफसी ज्यादा कॉमन है जीएफसी से, एक्वेटिक में जीएफसी ज्यादा कॉमन है डीएफसी से, ठीक है। Parasitic food chain, auxiliary food chain कहते हैं इसको। ये आपको करना नहीं है बेटा, जैसे हमारे शरीर के ऊपर पैरासाइट है, ये भी तो एक तरीके का फूड चेन है। तो अगर जुआ हमारे शरीर, शरीर कह रही हूँ, सर के ऊपर बैठ करके इसे खून चूस रहे हैं, तो वो भी एक तरीके का नरिशमेंट है, that is also kind of food chain. तो ये मैंने पैरासाइट का एग्जाम्पल लेकर के समझाया है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक ट्री है बेटा, उस ट्री के ऊपर बहुत सारे बर्ड्स हैं और उस बर्ड्स के ऊपर जुए हैं, लाइस एंड बग्स है, ठीक है। तो ये पैरासाइट्स हैं, तो इसको पैरासिटिक फूड चेन कहते हैं, जिसको ऑक्सिलरी फूड चेन कहते हैं, जब उसमें पैरासाइट इन्वॉल्व हो। क्लियर हो गया। इसके बाद फूड चेन पढ़ने के बाद हम पढ़ेंगे बेटा, हमने कौन-कौन से फंक्शन पढ़ लिए, प्रोडक्टिविटी पढ़ लिए, हमने डीकम्पोजिशन पढ़ लिया, हमने एनर्जी फ्लो पढ़ लिया, एनर्जी फ्लो कैसे होता है, कितने टाइप्स का होता है वो रिवाइज कर लिया, रिवीजन है बेटा, रिवीजन कर लिया है। अब हमें पढ़ना है इकोलॉजिकल पिरामिड्स के बारे में। इकोलॉजिकल पिरामिड क्या होता है बेटा, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है कुछ इकोलॉजिकल पैरामीटर्स का। जैसे एक ECOSYSTEM में कितने नंबर हैं, हर ट्रॉफिक लेवल के, ठीक है। एक ECOSYSTEM में एनर्जी कैसी है थ्रू सक्सेसिव ट्रॉफिक लेवल, एक एनर्जी सिस्टम में जो जानवर हैं उनका वेट क्या है, बायोमास क्या है। तो इन तीनों पैरामीटर को जब ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर देते हैं तो एक पिरामिड बन करके आता है, उसको बोलते हैं इकोलॉजिकल पिरामिड। तो इकोलॉजिकल पिरामिड क्या है बेटा? ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है various ecological parameters at successive trophic levels. जैसे क्या-क्या पैरामीटर्स आप लेते हो इकोलॉजिकल पिरामिड बनाने के लिए? एक है आपका नंबर ऑफ इंडिविजुअल, दूसरा होता है बायोमास और तीसरा होता है बेटा एनर्जी, ठीक है। तो NCERT में तीनों डायग्राम दिए हुए हैं पिरामिड्स के, तो फटाफट देख लेते हैं बेटा, फटाफट देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले देखो लिखा हुआ है ये पिरामिड नंबर का है, ठीक है, ये नंबर का पिरामिड है। कौन से ECOSYSTEM में? ग्रासलैंड ECOSYSTEM में। तो आप देखो ग्रासलैंड ECOSYSTEM में मतलब जहां पर ग्रासेस होती हैं, ट्रीज कम होती है, ठीक है, जैसे ग्रास हो गया, ग्रास हॉपर, जहां ग्रास होगी वहां ग्रास हॉपर होगा, ठीक है। इस तरीके का ECOSYSTEM देखोगे और अगर इस तरीके का फूड चेन चलता है तो आप ऑब्वियसली बेटा प्रोड्यूसर्स का नंबर देखो कितना ज़्यादा है, ठीक है। जो इनको खाने वाले कंज्यूमर्स है देखो इनका नंबर कितना कम है। जो सेकेंडरी कंज्यूमर्स होंगे बेटा, जैसे मान लो ये ग्रास है, लिख देती हूँ ये ग्रास है, तो ग्रास कवर ऑलरेडी ज़्यादा होती है, ये मान लो ग्रास हॉपर है, इनके नंबर उससे कम, ग्रास हॉपर को कौन खाता है? फ्रॉग, उससे कम नंबर, और उनको कौन खाता है? स्नेक, उससे कम नंबर। तो धीरे धीरे जैसे ट्रॉफिक लेवल बढ़ता चला जा रहा है, नंबर ऑर्गेनिज्म का हर एक ट्रॉफिक लेवल में घटता चला जा रहा है, तो आपको पिरामिड कैसा मिल रहा है? अपराइट पिरामिड। तो pyramid of number in grassland ecosystem कैसा होता है बेटा? अपराइट, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए pyramid of number in terrestrial ecosystem, inverted हो सकता है, बट NCERT में दिया नहीं है तो करो मत। उसके बाद देखो pyramid of biomass, pyramid of biomass बेटा इस तरीके का पिरामिड हो तुम उसको क्या कहते हैं? अपराइट। तो पिरामिड ऑफ बायोमास अपराइट भी हो सकता है और पिरामिड ऑफ बायोमास इन्वर्टेड भी हो सकता है। देखो इन्वर्टेड कब होगा? पिरामिड ऑफ बायोमास अपराइट होता है बेटा इन टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM. ये भी पिरामिड ऑफ बायोमास है बेटा, ये भी पिरामिड ऑफ बायोमास है, पर दोनों में फर्क क्या है? जो ऊपर वाला पिरामिड ऑफ बायोमास है ये तुम्हारा टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM में है, और ये जो इन्वर्टेड है ये तुम्हारा किस में होता है बेटा? एक्वेटिक ECOSYSTEM में, एक्वेटिक ECOSYSTEM में। जैसे फॉर एग्जाम्पल बेटा पिरामिड ऑफ बायोमास, बायोमास का मतलब है वजन, ठीक है। वजन कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है KG per metre square, dry weight calculate की गई है, ठीक है। तो प्राइमरी प्रोड्यूसर का जो ड्राई वेट है वो ऑब्वियसली प्राइमरी कंज्यूमर से ज्यादा है। एक ट्री है बेटा, ठीक है, टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM में ऑब्वियसली उसका ज्यादा होगा। उसको खाने वाले जो हर्बीवोर्स है उनका वेट देख लो, हर्बीवोर्स को खाने वाले जो सेकेंडरी कंज्यूमर है उनका वेट देख लो, और जो टॉप कार्निवोर है उनका वेट देख लो, ठीक है। तो वेट धीरे धीरे, बायोमास धीरे धीरे हर एक ट्रॉफिक लेवल जैसे जैसे ऊपर जाते जा रहे हो घटता चला जा रहा है। तो ऐसे में शेप क्या मिल रही है आपको? अपराइट। यहाँ पर क्या होता है बेटा, जो फाइटोप्लैंक्टन्स हैं इनका नंबर बहुत ज्यादा हो सकता है क्योंकि माइक्रोस्कोपिक हैं, ठीक है, लेकिन वजन करने लगो तो वजन बहुत इतू सा आता है। जैसे रुई है बेटा, रुई देखने में बहुत ज्यादा लगता है, वजन करने लगो तो बहुत कम आएगा। तो फाइटोप्लैंक्टन्स माइक्रोस्कोपिक होते हैं तो नंबर बहुत ज्यादा आता है बट वजन बहुत कम आता है, ठीक है, वजन बहुत कम आता है। ये है फाइटोप्लैंक्टन्स। अब इनको कौन खा जाता है बेटा? इनको खा जाते हैं जू प्लैंक्टन्स। तो जू प्लैंक्टन्स का नंबर इनसे भले कम होता है लेकिन उनका वजन बहुत ज्यादा आता है। जब ऊपर वाला ट्रॉफिक लेवल ज्यादा हो जाए एज कंपेयर टू नीचे वाला ट्रॉफिक लेवल, तो शेप देखो कैसी हो गई है, इन्वर्टेड, ठीक है। तो पिरामिड ऑफ जो हमारा, अ, बायोमास है वो अपराइट होता है टेरेस्ट्रियल में, इन्वर्टेड होता है हमारा एक्वेटिक ECOSYSTEM में। जो पिरामिड ऑफ नंबर होता है बेटा ये अपराइट होता है ग्रासलैंड में भी और ये अपराइट होता है एक्वेटिक में भी। सब कुछ लिखवा दिया है आपको इस उसमें। उसके बाद एक पिरामिड ऐसा होता है बेटा जो हमेशा अपराइट आता है, इट इज ऑलवेज अपराइट। क्यों? क्योंकि 10% एनर्जी चलती है, 10% लॉ चलता है, एक फूड चेन से दूसरे फूड चेन में 10% लॉ चलती है, तो धीरे धीरे ट्रॉफिक लेवल, अभी आपको एग्जाम्पल दिखाया था ना कि लास्ट वाले को कितना कम मिल रहा था एनर्जी, है ना, तो धीरे धीरे ट्रॉफिक लेवल में एनर्जी घटती चली जाएगी, तो ये हमेशा ही अपराइट आएगा विदाउट एनी डाउट, ठीक है, इट इज ऑलवेज अपराइट। ये NCERT ने सिर्फ अपराइट का केस लिया है, मैं आपको इन्वर्टेड का भी बता देती हूँ। ये इन्वर्टेड होते हैं ट्री ECOSYSTEM में, तो ट्री ECOSYSTEM, तो आप देख लो बेटा, नंबर वाला भी अपराइट इन्वर्टेड दोनों हो सकता है, बायोमास वाला भी अपराइट इन्वर्टेड दोनों हो सकता है, बट ये सिर्फ एक ही होता है, that is upright. एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, देखो बेटा, इनके पास, सन के पास इतनी सारी एनर्जी थी, तो प्लांट के पास कितनी गई है? सन से जब प्लांट के पास जाती है तो, तो भी क्या टेन परसेंट लगता है? नहीं, ये चीज ध्यान रखना बेटा, टेन परसेंट लॉ इस फूड चेन के लिए है। मान लो सन के पास दस हजार जूल ऑफ एनर्जी है, तो प्लांट के पास वन परसेंट ट्रांसफर होता है, तो प्लांट को कितना मिलेगा बेटा? वन परसेंट ऑफ दस हजार joule, that means सौ जूल अवेलेबल होगा प्लांट को। तो हमेशा याद रखना टेन परसेंट यहाँ के लिए है, सन से प्लांट को वन परसेंट जाता है। और पता नहीं आप बच्चों ने ध्यान दिया होगा कि नहीं, ये जो यहाँ से यहाँ तक की एनर्जी है ना, ये वन परसेंट है। इसके बाद आगे जो ट्रॉफिक लेवल में पास हो रही है, यहाँ पर टेन परसेंट लॉ एप्लीकेबल है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। इसके बाद बेटा नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे that would be ecological succession. Ecological succession क्या होता है बेटा? आप एक बंजर इलाके में भी पूरा का पूरा फॉरेस्ट देख सकते हो, जहां पर पानी है, वाटर बॉडी है, वहां पे भी सालों साल बाद, ऐसा नहीं एक दो साल बाद, सालों साल बाद वहां पे भी फॉरेस्ट देख सकते हो। तो ये जो ग्रेजुअल और प्रिडिक्टेबल चेंज चलता है हमारे ECOSYSTEM में, that is called as ecological succession. अगर पानी में होगा तो हाइड्रार्क सक्सेशन कहते हैं, अगर ड्राई एरिया पे होता है तो ज़ेरार्क सक्सेशन कहते हैं। चाहे पानी में हो चाहे ड्राई एरिया पे हो, बनता फॉरेस्ट ही है। जो मीडियम वाटर कंडीशन है उसको मेजिक कंडीशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है बेटा? मेजिक कंडीशन कहा जाता है। तो देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि दो प्रकार के सक्सेशनल कम्युनिटीज होती हैं, दो नहीं तीन। जो सबसे पहले कम्युनिटी आकर के स्टैब्लिश होती है उसको पायनियर कम्युनिटी कहते हैं। This is first biotic community, ठीक है। अगर रॉक्स पर सक्सेशन चल रहा है बेटा तो लाइकेंस होते हैं, पानी में सक्सेशन चल रहा है तो फाइटोप्लैंक्टन्स और जू प्लैंक्टन्स होते हैं, ठीक है। जैसे जहां से ट्रेन पकड़ते हो बेटा, सबसे पहला स्टेशन वो तुम्हारा पायनियर स्टेशन है। बीच में बड़े सारे स्टेशन आते हैं, पैसेंजर आकर के बैठते हैं, तो वो चेंज होता रहता है स्टेशन, तो तुम्हारा ट्रांजिशनल स्टेजेस है वो। अब एक आता है तुम्हारा फाइनल डेस्टिनेशन। तो जो सबसे पहला स्टेज आता है सक्सेशन में पायनियर, जो सबसे लास्ट में आता है that is climax. क्या आता है? That is climax. तो ट्रांजिशनल या सेरल कम्युनिटी बाद में आती है, ये बीच बीच की स्टेज होती है। ट्रांजिशनल क्यों कह रहे हैं? अल्टीमेटली कन्वर्ट हो जाएगी और क्या बना लेती है बेटा? क्लाइमेक्स कम्युनिटी बना लेती है। क्लाइमेक्स सबसे लास्ट कम्युनिटी होती है, इसके बाद कोई नहीं आएगा। सबसे स्टेबल कम्युनिटी होती है, फॉर एग्जाम्पल फॉरेस्ट।
अब मैंने आपको अभी जस्ट बताया, जिस जगह पर सक्सेशन हो रही है, अगर पानी में हो रही है तो हाइड्रार्क बोलते हैं, ठीक है, ड्राई एरियाज में हो रही है तो जेराक बोलते हैं। Xerarch is for dry areas, ठीक है, hydrarch is for wet areas. कहीं पे भी हो रही हो, both will proceed to the, both will proceed to the medium water condition, जिसको हम बोलते हैं मेजिक कंडीशन, ठीक है। जैसे ये देखो, ये आपको याद रखना पड़ेगा। देखो पूरा का पूरा पानी था, सिर्फ फाइटोप्लैंक्टन्स थे। सक्सेशन हुई, धीरे धीरे देखो आपको नीचे भी पेड़ पौधे दिखाई देने लगे, इसको बोलते हैं सबमर्ज्ड प्लांट स्टेज। और सक्सेशन बढ़ी तो देखो ऊपर फ्लोटिंग प्लांट्स भी आ गए, जहां पे कुछ भी नहीं था, नीचे तो प्लांट्स थे ही, अब ऊपर भी आ गए, इसको बोलते हैं सबमर्ज्ड भी हैं प्लस फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स भी है। इसके बाद देखो धीरे धीरे पानी का लेवल घटने लगा और सॉइल वगैरह ज्यादा आ गए, ठीक है। देखो प्लांट और ज्यादा आ गए, इसको रीड स्वैम्प स्टेज कहते हैं। और सक्सेशन आगे बढ़ी तो देखो और कितने सारे पेड़ पौधे आ गए, मार्श मेडो स्टेज कहते हैं। और एक टाइम ऐसा आया पानी गायब हो गया और देखो पूरा का पूरा स्क्रब स्टेज आ गया। और एक टाइम ऐसा आएगा बेटा ये और प्रोसीड करेगा और पूरा का पूरा जंगल बन जाएगा। तो देखो एक पानी वाले इलाके से पूरा का पूरा हम medium water condition, mesic condition पर आ गए फॉरेस्ट। जो एनसीईआरटी में डायग्राम लिया हुआ है बेटा, ये हाइड्रार्क सक्सेशन का लिया हुआ है। क्यों? क्योंकि सक्सेशन पानी में शुरू हुई है। अब ऑब्वियसली बेटा जब पानी में यहाँ का और यहाँ का स्टेटस बहुत अलग है, पानी में था तो यहाँ पर एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म अलग थे, सॉइल बन गया है तो यहाँ पर एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म अलग हो गए। तो एनसीईआरटी कहती है कि जब सक्सेशन होता है बेटा तो क्या-क्या चीजें होती हैं। तो there is a change in diversity of species, species ही बदल जाएंगे ऑब्वियसली, पानी से अब टेरेस्ट्रियल में जाना है। और क्या-क्या होता है बेटा, पानी में लिटिल डाइवर्सिटी है, बहुत छोटा सा है, फाइटोप्लैंक्टन्स दिखाई दे रहे हैं, जंगल आ गया है, ज्यादा डाइवर्सिटी है। उसके बाद बायोमास भी बदल गया, यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर देखो कितने सारे पेड़ हैं, इनका वजन कर लो, बायोमास निकाल लो। उसके बाद ह्यूमस कंटेंट भी बढ़ जाएगा, यहाँ पर ऑर्गेनिज्म ही नहीं है बेटा, मरेंगे कौन, डेट्रिटस ह्यूमस कैसे बनेगा, यहाँ पर बहुत सारे हैं, बहुत सारा ह्यूमस कंटेंट बनेगा, ठीक है। चाहे एक्वेटिक हो चाहे ड्राई कंडीशन में हो, they will proceed towards the mesic medium water condition, जिसको हम फॉरेस्ट कहते हैं।
ठीक है, वेजिटेशन भी बदल जाता है बेटा, जब ecosystem ही बदल गया, यहाँ का वेजिटेशन और यहाँ के वेजिटेशन में फ़र्क होगा, एनिमल में भी फ़र्क होगा, डीकम्पोजर्स भी अलग अलग होते हैं, क्योंकि पानी में है तो डीकम्पोजर्स नीचे मिलते हैं पानी में, यहाँ पर सॉइल में ऊपर की तरफ मिलते हैं। तो बहुत सारा बदलाव आता है बेटा सक्सेशन में। ये जो बदलाव आया है ये प्रिडिक्टेबल है और ग्रेजुअली होता है, धीरे धीरे एक के बाद, इसीलिए इस बदलाव को इकोलॉजिकल सक्सेशन कहा जाता है। क्लियर हो गया? इसके बाद बेटा हमारे NCERT में न्यूट्रिएंट साइक्लिंग है। न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में क्या पढ़ते हो बेटा? न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में आप एक एनवायरनमेंट में किस तरीके से गैशियस एक्सचेंज होता है between biotic and abiotic component, उसको हम न्यूट्रिएंट साइक्लिंग या बायोजियोकेमिकल साइक्लिंग कहते हैं। फॉस्फोरस साइकिल का एग्जाम्पल लेकर के समझते हैं बेटा न्यूट्रिएंट साइक्लिंग को। ओके, सो मैंने बेटा स्क्रीनशॉट लगा रखा है फॉस्फोरस साइकिल का, which is there in our NCERT। दो ही साइकिल दी हुई है बेटा। सबसे पहली बात तो आपको पता होना चाहिए गैशियस साइकिल क्या होता है, ठीक है, क्योंकि हमारे सिलेबस में एक गैशियस साइकिल का एग्जाम्पल है, दूसरा सेडिमेंट्री साइकिल का एग्जाम्पल है। इन साइकिल के जरिए बेटा न्यूट्रिएंट साइकिलिंग समझाई है, है ना। अगर गैशियस का एक्सचेंज होता है, गैसेस के फॉर्म में एक्सचेंज हो रहा है मिनरल्स का, तो उसको हम गैशियस साइकिल कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कार्बन साइकिल जो आपके 12th में दी हुई है, ठीक है, जैसे CO2 के फॉर्म में हमारे एयर में है। नाइट्रोजन साइकिल आपने पढ़ी हुई है, मिनरल न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में इलेवेंथ में पढ़ी होगी कि कैसे एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन की साइकिलिंग कराई जाती है नाइट्रोजन फिक्सेशन के जरिए, अमोनिफिकेशन के जरिए, नाइट्रिफिकेशन के जरिए। फिर एक आता है ऑक्सीजन साइकिल। बचपन में वाटर साइकिल पढ़ा होगा बेटा कि बादल कैसे बनते हैं, वेपर कैसे बनता है, कंडेंसेशन क्या होता है। तो ये सारा क्या है बेटा, गैशियस मिनरल्स का एक्सचेंज हो रहा है बट गैशियस फॉर्म में हो रहा है, तो ये सारे गैशियस साइकिल हैं, ठीक है। सेडिमेंट्री का मतलब है बेटा कि ये गैशियस के फॉर्म में एक्सचेंज नहीं हो रहा इन मिनरल्स का, जैसे सल्फर एंड फॉस्फोरस, ये हमारे एग्जाम्पल्स हैं बेटा सेडिमेंट्री साइकिल के, सेडिमेंट्री साइकिल के, ठीक है। इनका सोर्स क्या है, जो कार्बन साइकिल वाले होते हैं बेटा, इनका सोर्स होता है एटमॉस्फेयर, है ना। इनका सोर्स क्या होता है बेटा, earth crust, earth crust reservoir होते हैं। जैसे फॉस्फोरस, कहाँ पर मिलते हैं सबसे ज्यादा? रॉक में। जब वो रॉक टूटता है, उस रॉक की वेदरिंग होती है, उससे निकल करके फॉस्फोरस सॉइल में आता है। तो देखो यही एक्सप्लेन किया हुआ है, ये रॉक मिनरल्स है। सबसे ज्यादा फॉस्फोरस बेटा रॉक्स में ही होते हैं। रॉक्स जब टूटते हैं, वेदरिंग होती है उनकी, तो उस वेदरिंग से फॉस्फोरस कहाँ पहुंच जाता है? सॉइल में चला जाता है। अब सॉइल में क्या लगे होते हैं? प्लांट। तो सॉइल में से फॉस्फोरस का अपटेक कौन कर लेता है बेटा? प्लांट्स, प्रोड्यूसर्स। प्रोड्यूसर्स को कौन खा जाता है बेटा? तो देखो फॉस्फोरस रॉक से कहाँ पहुंचा? सॉइल में। सॉइल से कहाँ पहुंचा? प्रोड्यूसर में। प्रोड्यूसर से कहाँ पहुंचा बेटा? जो कंज्यूमर, जो उसको जानवर खाएगा, कंज्यूमर के पास पहुंच गया। अब कंज्यूमर मर जाएगा तो मरने के बाद वो किसका हिस्सा बन जाएगा? डेट्रिटस। तो वो फॉस्फोरस डेट्रिटस में आ गया। प्लांट की पत्ती वगैरह मर सकती है। लिटर का मतलब कचड़ा, किसका कचड़ा? प्लांट का कचड़ा। प्लांट हो सकता है ओवरऑल मर जाए, नहीं तो कभी पत्ती मर जाती है उसकी, गिर जाती है, कभी ट्विग टहनी गिर जाता है, तो वो भी फॉस्फोरस कहाँ आ जाएगा? लिटर। और लिटर कहाँ जाएगा? डेट्रिटस। तो इन दोनों का जो फॉस्फोरस था मरने के बाद डेट्रिटस में चला गया। अब डेट्रिटस को डीकम्पोज करोगे, डीकम्पोजिशन के सारे स्टेप्स पढ़ाए, उसके बाद फिर से फॉस्फोरस कहाँ आ जाएगा? सॉइल में आ जाएगा। इसमें से फिर से कोई फॉस्फोरस प्रोड्यूसर ले लेगा और कुछ बारिश के पानी के साथ बह जाएगा। तो इसी तरीके से देखो फॉस्फोरस साइकिल में घूमता रहता है। अब सॉइल से फिर यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, फिर मरने के बाद सॉइल में फिर जाएगा, फिर आएगा, मरने के बाद फिर से सॉइल में। तो ये साइकिलिंग फॉस्फोरस की चलती रहती है through biotic and abiotic component. जैसे producer and consumer biotic component है, सॉइल तुम्हारा क्या है? एबायोटिक कंपोनेंट। तो ये जो मिनरल की साइक्लिंग होती है through biotic and abiotic component, इसको हम gaseous cycle, sorry nutrient cycling या बायोजियोकेमिकल साइक्लिंग कहते हैं, ठीक है। और इसी में इन्होंने एक्सप्लेन किया है बेटा स्टैंडिंग स्टेट के बारे में। स्टैंडिंग स्टेट क्या होता है कि एक गिवन टाइम में एक ecosystem में कितना अमाउंट ऑफ इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट है, ठीक है, that defines your standing state. Standing crop क्या होता है? अमाउंट ऑफ लिविंग मटेरियल, ठीक है, अमाउंट ऑफ बायोमास जो प्रेजेंट होता है गिवन स्टेट में, in a given area, in a given ecosystem, ठीक है। स्टेट और क्रॉप में फर्क कैसे करोगे? Crop is a living material, ठीक है, तो उसमें लिविंग मटेरियल का मास देखते हैं, बायोमास देखते हैं। स्टेट पता नहीं चल रहा, तो इसमें क्या बताओगे आप? इनऑर्गेनिक मिनरल कितने मात्रा में मौजूद हैं, क्या किस ecosystem in a given area and on a time, ठीक है। So that was all about बेटा इस चैप्टर के बारे में। NCERT की रीडिंग लगाना है, that is a revision, ठीक है, और इसको अच्छे से फॉलो करना है, NCERT रीडिंग लगाओ। And that's all for this chapter. अगले लेक्चर में मिलेंगे अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.